तो हेलो गाइस, कैसे आप सभी लोग, स्वागत है एक और न्यू गेम प्ले में। और आज हम दोबारा से खेलने जा रहे हैं Last Day Rules Survival। तो गाइस जैसा कि आप सभी को पता है कि मैंने न्यू सर्वर बनाया है 50x, जिसमें 24 घंटे का रेड टाइम है। तो अभी हमारे सर्वर में काफ़ी बंदे आ चुके हैं खेलने के लिए। तो मैंने सोचा कि यार अभी सभी की लाइव स्ट्रीम करते हैं, सभी को देखते हैं सभी क्या-क्या कर रहे हैं और आप सभी को दिखाते भी हैं। साथ ही साथ मैंने ये भी बोला था कि जो भी भाई लोग हमारे इस सर्वर में खेलेंगे उन्हें मौका मिलेगा Maxmore Gaming के वीडियो में आने का, ये बात मैंने बोली थी। तो इसी वीडियो में जैसे कि मैं रोज़ इस सर्वर की वीडियो डालूंगा अब, तो आप लोग अपने आप को देख सकते हो। अगर आप लोग इस सर्वर में खेलोगे तो आप वीडियो में दिखाई दोगे। तो बस वही बात है गाइस, तो अभी देखते रहिए और मज़े लेते रहिए। तो मैप में और साइड में आप लोग इन बंदों के नाम देख सकते हैं जो अभी हमारे सर्वर में ऑनलाइन चल रहे हैं। बाकी काफ़ी बंदे ऐसे भी हैं जो अभी ऑफलाइन है, कुछ रात को ऑनलाइन आते हैं, जैसे कि सभी का अलग-अलग टाइमिंग होता है यार ऑनलाइन आने का। तो बस वैसे ही सभी लोग ऑनलाइन आते रहते हैं और कोई रेड कर रहा है, कोई रूम कर रहा है, नए बंदे भी आ रहे हैं सर्वर में खेलने के लिए। तो यहाँ पे रेड चल रही थी गाइस, तो मैंने सोचा कि यार कैमरा एंगल थोड़ा सा घुमाते हैं और इस जगह का शॉट लेते हैं। तो यहाँ पे वैसे तो रेड आधी तो हो चुकी गाइस, अब आधी और बाकी है। तो मुझे ये लग रहा है कि जो बंदा यहाँ पे रेड कर रहा था ना, उस बंदे को 3-4 बंदों ने किल कर दिया है, ठीक है, और मतलब बीच में थर्ड पार्टी कर दी है और अभी उन्होंने संभाल लिए रेड बीच में आके। तो चलो यार चल के देखते हैं। ये वो भाई है जिन जो मतलब उस बेस को रेड कर रहे थे, मेरे अंदाज से मुझे ऐसा लग रहा है क्योंकि मैंने नाम देखा था बज्जूका से, ये खुद की से खुद ही नॉक हो गए थे। ओके, तो एक बार अब मैं उधर की साइड में ले लेता हूँ जिधर की साइड में रेड चल रही है फिलहाल। ओके, लेकिन यह है कि अभी तो क्या है गाइस, देखो मतलब बेस बन रहे हैं ज़्यादातर, और जो स्मेल्टिंग टाइम है गाइस वो मतलब मैंने स्लो रखा है, ठीक है। बाकी और हर चीज़ आपको काफ़ी ज़्यादा मिल जाएगी, जैसे कि स्पेयर की भी कोई कमी नहीं रहेगी, साथ ही साथ आपको स्टील की भी कोई कमी ज़्यादा नहीं रहेगी। मेरे हिसाब से अगर देखा जाए तो मैंने हर चीज़ को ऐसे बनाया, अगर मैं खुद खेलता तो मैं स्टील विस्टील ये सब कुछ कर लेता। बस मुझे एक ही चीज़ में दिक्कत आती है, वो है स्मेल्टिंग। फर्नेस का जो स्पीड टाइम है स्मेल्टिंग का, वो मैंने काफ़ी स्लो रखा है, मतलब रैंक सर्वर के जैसे रख दिया है। तो इससे क्या है कि बंदे फुल स्पीड से तैयारी करते हैं, लेकिन जैसे ही फर्नेस बंदा लगाता है और उसमें आयरन या सल्फर मेल्ट होने के लिए लगाता है, तभी एडमिन का ट्विस्ट उनके सामने आता है। फिर उनको जाके पता चलता है कि यार एडमिन ने हर चीज़ आसान दी है, हर चीज़ करने के लिए बिल्कुल ईजी कर दिया है सर्वर को, लेकिन स्मेल्टिंग टाइम में बहुत ज़्यादा लोचा कर दिया है यार गाइस। तो कुछ बंदे मुझे ये भी बोल रहे थे कि भाई रेड टाइम आप चौबीस घंटे का मत रखो, इसको बंद कर दो और दो चार घंटों का ही रखो, लेकिन ऐसा कुछ नहीं होगा गाइस, क्योंकि एक बार सर्वर अगर बन जाता है ना तो उसके बाद हम लोग कोई भी छेड़छाड़ नहीं कर सकते हैं सर्वर में। ओके, और छेड़छाड़ अगर करेंगे तो सभी बंदे मतलब निकल जाएंगे सर्वर से, सर्वर शुरुआत से रीस्टार्ट हो जाएगा। तो इसलिए ऐसा कुछ मैं नहीं करूँगा। जो सर्वर अभी चल रहा है ये मैंने पूरी तरह से सोच समझ के बनाया है। बैटल शॉप जो मैंने बनाई है वो भी पूरी पूरी तरह से सोच समझ के बनाई है, ठीक है। मतलब अगर आप लोगों को टाइटेनियम चाहिए, आपको डीप रिफाइनर नहीं मिल रही है, तो आप लोग डायरेक्ट टाइटेनियम ले सकते हो और अपने बेस को अपग्रेड कर सकते हो, ठीक है। एक हज़ार टाइटेनियम आपको मिल जाएगी, हमारी बैटल शॉप में हमने डाल रखी है। साथ ही साथ ही रॉकेट शेल भी डाल रखी है हमने बैटल शॉप में, और सी फोर भी है। तो इसलिए मतलब आपकी मर्जी है, आप लेना चाहो तो ले सकते हो, नहीं तो मत लो, ऐसा कोई वो नहीं है गाइस, ठीक है। तो यहाँ पे एक बेस तो इस टीम ने रेड कर दिया है गाइस, और कुछ लूट मुझे सामने की साइड में पड़ी हुई दिखाई दे रही है। तो चार बंदों की टीम है ये, और जैसा कि आप सभी को पता है कि जो भी टीम जीतेगी चार बंदों को बैच मिलेगी, तो इसलिए इन्होंने अपनी चार बंदों की टीम बनाई है कि अगर ये जीतेंगे तो चारों में बैच एक एक आ जाएगी गाइस। और अभी इन्होंने नंबर ले दिया है गाइस दूसरे बेस का। तो चलो यार दूसरे बेस में कैबिनेट लगी हुई है और अभी ये इस पर भी रेड, ओके चलो यार बॉम्ब लगा दिए और ख़ुद की कैबिनेट भी लगा दी है और बेस को तोड़ना स्टार्ट भी कर दिया। थोड़ा सा क्या है कि जब हम लोग इस तरह से कैमरे से देखते हैं ना एडमिन पावर से, तो थोड़ा गेम आगे पीछे ज़रूर चल जाता है, क्योंकि यार नेटवर्क जो होता है वो थोड़ा इशू रहता है या फिर कुछ भी थोड़ी बहुत ऐसी मिस्टेक हो सकती है, इसलिए मतलब बॉम्ब लगाते हुए दिखाई नहीं देता है। तो फिलहाल उस टीम ने दो बेस तो रेड कर दिया। अब उसके बाद में मुझे यहाँ पे बजूगा चलने का पता चला, तो मैंने सोचा कि यार यहाँ पे भी शायद रेड हो रही है, तो इसीलिए मैंने अपना कैमरा एंगल थोड़ा इस तरफ इस बेस पे घुमा दिया है गाइस। और मैं बेस के अंदर वैसे तो जा सकता हूँ, लेकिन मैं अंदर नहीं जाऊँगा, उससे इस बेस का सीक्रेट दूसरे बंदों को पता चल सकता है, तो इसलिए मैं सिर्फ बाहर से दिखाऊँगा। और बाहर से दिखाने में कोई दिक्कत नहीं है किसी भी बंदे को, क्योंकि यार सर्वर में हम लोग सभी घूमते हैं और सभी बेस को हम लोग देख सकते हैं, ठीक है। अब गाइस देखो, कल कुछ बंदों ने मुझसे हेल्प मांगी थी, जैसे कि एसके की टीम ने मुझसे आयरन बार मांगा था, लेकिन मैंने उन्हें भी मना कर दिया है। एक लाख आयरन मांग रहे थे वो लोग, मैंने साफ मना कर दिया उन्हें। साथ ही साथ एक बंदा, नाम तो मैं भूल गया, लेकिन हमारे सर्वर में ही खेल रहा था, उसने डबल शेल्फ मांगी थी, मैंने डबल शेल्फ भी नहीं दिए। तो मतलब किसी तरह से मैं किसी बंदे को बिल्कुल भी हेल्प नहीं कर रहा हूँ यार, ज़रा सी भी हेल्प अभी तक मैंने नहीं की है। तो नो एडमिन अब्यूज़ है पूरी तरह से, ठीक है। जो जीतेगा सर्वर को वो पूरी तरह से अपनी मेहनत से जीतेगा। और ये सारी बात मैं आप सभी को इसीलिए बता रहा हूँ ताकि आप सभी को भी पता चल जाए, क्योंकि यार देखो आप लोग जानते हो कि मतलब अगर मैंने कहा है तो फिर उसके बाद मैं अपने बात से मुकरता नहीं हूँ। अगर मैं हेल्प करूँगा तो फिर उसके बाद में मैं ए टू जेड बंदों की हेल्प करूँगा, सभी को मदद दूंगा। लेकिन अभी तक मैंने ऐसा कुछ सोचा नहीं है। मैं ये सोच रहा हूँ कि सभी को अपनी मेहनत से खेलने दो और जीतने दो, जो टीम जीतेगी वो बैच ले जाएगी। ओके, अब चाहे से कोई भी टीम जीत जाए।
तो यार गाइस यहाँ पे अभी मैंने फिर से अपना कैमरा घुमाया है और उस यार मतलब उस जानवर को पता नहीं क्या बोलते हैं, वैसे तो ये मुझे भी कई बार सर्वर में मिलता है, तो इसको बोलते तो पता नहीं क्या है, लेकिन ये बंदे इसको किल करने की ट्राई कर रहे हैं गाइस। एक बार मैंने इसको मतलब फंसा दिया था गाइस, एक छोटा सा बेस बना के बेसल वेसल लगा के, और इस बड़े से जानवर को मैंने बीच में पैक कर दिया था। लेकिन ये ज़्यादा देर यार रुकता नहीं है गाइस, मतलब टिकता नहीं है ये, ये मतलब निकल जाता है यार। इसको आप कितना भी रोक दो, बेसल लगा दो, कुछ भी लगा दो, ये भाग जाता है यार थोड़ी देर में। इसका एक मतलब टाइम होता है, उसके बाद ये निकल के भाग जाएगा, चाहे से आप कितनी भी वाल लगा दो, कुछ भी लगा दो। तो जैसा कि मैंने बताया कि अभी सर्वर में और भी न्यू बंदे आ रहे हैं यार गाइस, तो देख लो कुछ फार्मिंग कर रहे हैं और साथ ही साथ कुछ जो भाई लोग हैं वो ड्रम भी तोड़ रहे हैं, क्योंकि शुरुआत में हमें या तो ड्रम ही तोड़ना पड़ता है या फिर फार्मिंग करनी पड़ती है। और बाकी जो कुछ प्लेयर है जो मतलब पहले से खेल रहे हैं, शुरुआत से खेल रहे हैं, वो अभी रूम भी कर रहे हैं और अपने बेस को उन्होंने अपग्रेड भी कर लिया है। तो मैं एक ही बात कहूँगा कि इस सर्वर में आपको किसी भी तरह से कोई दिक्कत नहीं आएगी, ठीक है। मतलब आप आराम से रूम की भी लूट कर सकते हो और इस पर फार्मिंग ये सब कुछ आसान है। बस स्मेल्टिंग टाइम स्लो है, तो इसलिए आप आयरन बार को अगर मेल्ट होने के लिए लगाओगे तो आपको लगभग 30 से 40 फर्नस लगाने पड़ेंगे छोटे वाले, और अगर बड़े वाले हैं आपके पास में फर्नस तो आप थोड़े कम भी लगा सकते हो, लेकिन स्मेल्टिंग में टाइम ज़रूर लगेगा। ये थोड़ा सा मैंने एक मतलब ये मान लो ट्विस्ट डाला है यार सर्वर में। तो यहाँ पे अभी रेसिपी निकाली जा रही है। तो गाइस अभी बायो रिसर्च लैब पे ड्रॉप गिरी थी, तो मैंने सोचा कि यार एक बार कैमरा अपना बायो रिसर्च लैब पे ही घुमा देते हैं, क्योंकि अब जब ड्रॉप आई है तो यहाँ पे हो सकता है और भी बंदे आए और फाइट होगी। तो यहाँ पे आने के बाद मैंने देखा कि यार जो ड्रॉप है उसको एक बंदा अनलॉक कर चुका है और यहाँ पे इजी म्यूटेंट भी है, मतलब इजी को किसी ने किल नहीं किया है। चाहे तो कर सकते हैं बंदे किल, लेकिन किसी ने नहीं किया। चलो कोई बात नहीं, लेकिन ड्रॉप अनलॉक है और अभी मैं यहीं पे बैठ के देखूंगा थोड़ी देर, और शायद मुझे लग रहा है कि यहाँ पे फाइट हो सकती है गाइस। फाइट हो नहीं सकती गाइस, फाइट हो चुकी है। नहीं यार गाइस अभी तो मतलब ये बंदा शायद इजी पे ही फायर कर रहा था। चलो तो थोड़ी देर हम लोग यहीं पे रुकते हैं और देखते हैं कितने बंदे यहाँ पे आते हैं और मतलब कौन ड्रॉप की लूट लेकर जाता है। तो गाइस जैसा कि बायो रिसर्च लैब पे ड्रॉप आ रखी है, तो अब धीरे धीरे बंदे यहाँ पे बायो के पास में आ चुके हैं गाइस। तो पहले से एक बंदा था यहाँ पे, अब दूसरा बंदा भी आ चुका है, तो अब दोनों में फाइट हो सकती है। चलो देखते हैं यार गाइस कौन जीतेगा कौन नहीं जीतेगा, ये देखा जाएगा। तो ये हो गई दोनों में ज़बरदस्त फाइट, और जो पहले से बंदा था यहाँ पे वो नॉक हो चुका है गाइस।
चलो तो ये पूरी तरह से किल भी हो चुका है और इसकी लूट ले ली है इन भाई ने। वैसे मैं इनको जानता हूँ यार, प्रोमिल भाई यही है और ये भी हमारा सर्वर खेल रहे हैं। अब यार दोस्तों आप लोग समझ सकते हो, मैं तो ज़्यादातर बंदों को जानता हूँ, जितने भी इंडियन खेलते हैं ना सभी के नाम भी जानता हूँ और सभी को अधिकतर जानता हूँ यार, क्योंकि ज़्यादातर बंदे मुझे जानते हैं ना, तो इसलिए मैं भी सभी को जानता हूँ, वो बात है। और रही बात विदेशी प्लेयर की, तो विदेशी में मैं थोड़े कम को जानता हूँ, लेकिन जो मतलब बड़े बड़े अच्छे अच्छे प्लेयर हैं उनसे तो मेरी जानकारी है, लेकिन वो लोग यहाँ पे नहीं खेल रहे। इंडियन में ज़्यादातर बंदे यहाँ पे खेलने आए हैं, जितने भी मुझे जानते थे यार गाइस। तो थोड़ी देर यहीं पे रुकते हैं। अब जो ड्रॉप है वो अनलॉक तो हो ही चुकी थी और अब ये ओपन भी होने वाली है ड्रॉप। तो अब देखते हैं यहाँ पे कोई और बंदा आता है या फिर ये सीधी लूट इन भाई को ही मिल जाती है ड्रॉप की। तो ये हो गई अनलॉक। चलो तो टाइमिंग पूरा हो चुका है ड्रॉप का। इजी इधर इधर उधर मतलब दौड़ रहा है यार गाइस, ये सेफ्टी कर रहा है ड्रॉप की। अब यार गाइस देखो माफ़ करना, सर्दी तेज है इसलिए थोड़ी मेरी जबान है ना इधर से इधर इधर से इधर थोड़ी चली जाती है, इसलिए थोड़ा बोलने में मिस्टेक हो जाता है। तो ड्रॉप की लूट तो ले ली है इन भाई ने, ये देख लो एक्सप्लोसिव पता नहीं क्या क्या मिला था, मैं ज़्यादा कुछ देख नहीं पाया और इजी भी बेचारा मतलब रोक नहीं पाया। चलो तो यार गाइस अभी यहाँ से ड्रॉप तो जा चुकी है, तो अब मैं भी अपना कैमरा थोड़ा और तरफ घुमा देता हूँ यार गाइस। तो गाइस प्रोमिल भाई ने ड्रॉप लूटी थी और मतलब मेरा कैमरा उन पे ही चल रहा था और ये जाके आगे भी मतलब लगातार फाइट करते रहे। मेरा कैमरा मतलब इन पे मैंने इसीलिए चला रखा था, मुझे लग रहा था कि ये ज़रूर आगे जाके फाइट करेंगे। तो थोड़ा नेटवर्क इशू होने की वजह से ज़रूर बंदे मतलब नॉक होने के बाद में भी खड़े हुए दिखाई दे रहे हैं, लेकिन असलियत में वो मतलब नॉक हो चुके थे। ठीक है, तो दो बंदों को किल कर दिया है यहाँ पे जीरो जीरो फाइव ने। ओके तो अभी आगे एक और बंदे के किल होने का नंबर आ चुका है यार गाइस, अपना कैमरा चल रहा है, चलो देखते हैं वो बंदा ड्रम तोड़ रहा है। तो यार गाइस चलो वो बंदा भी यार सीधा डायरेक्ट उड़ा ही दिया यार। ओके तो इसी तरह से यार यहीं पे हमारी जो लाइव स्ट्रीम है सर्वर की वो हम बंद करते हैं। तो बस आज के लिए इतना ही। अगर आज का ये वीडियो आप सभी को पसंद आया हो तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और जितने भी भाई लोग हमारे, हमारा वीडियो देख रहे हैं, अगर अभी तक भी आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए। हम मिलेंगे एक और न्यू गेम प्ले में, तब तक के लिए गुड बाय।